हेलो भैया, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका चैप्टर या अध्याय मोशन या गति, और आज हम इसमें करने वाले बच्चों आपके इन टेक्स्ट क्वेश्चंस को। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने इन टेक्स्ट क्वेश्चन को। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने इन टेक्स्ट क्वेश्चंस को। तो प्रश्न नंबर एक है बच्चों आपका, a bus starting from rest moves with a uniform acceleration of 0.1 metre per second square for two minutes, find, यानी एक बस विश्राम के से प्रारंभ होकर के दो मिनट तक में 0.1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण से चलती है। तो हमें क्या निकालना बच्चों, द स्पीड एक्वायर्ड यानी अर्जित गति। तो बस क्या है, विराम अवस्था में चल रही है बच्चों, तो प्रारंभिक वेग उसके हो गया u is equal to zero, ये हो गया उसका कितना 0.1 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, टी कितना लगा उसका दो मिनट यानी 120 सेकंड। तो एक्सीलेशन के लिए क्या यूज़ करते हैं बच्चों, A is equal to V minus U upon T, और हमें क्या निकालना है, उसकी अंतिम वेग निकालना है बच्चों। तो v is equal to A T plus U, इनकी वैल्यू को जब पुटअप करेंगे तो बच्चों हमारे पास आ जाएगा v is equal to twelve metre प्रति सेकंड बच्चों, 12 मीटर प्रति सेकंड बच्चों। चलिए इसका दूसरा भाग क्या कहता है बच्चों, द डिस्टेंस ट्रेवल यानी तय की गई दूरी। तो तय की गई दूरी के लिए क्या है बच्चों, two is two A S is equal to V square minus U square. A हमारा क्या है 0.1 मीटर प्रति second square, v is equal to 12 metre प्रति second, u is equal to zero metre प्रति सेकंड और t is equal to one twenty second. तो दूरी क्या हो गया बच्चों, s is equal to V square minus U square upon two A. इसकी वैल्यू को जब पुटअप करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 720 मीटर, यानी द स्पीड एक्वायर्ड इज 12 मीटर प्रति सेकंड, यानी 12 मीटर प्रति सेकंड, और तय की गई कुल दूरी होगी 720 मीटर, यानी डिस्टेंस ट्रेवल हो गया 720 मीटर बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, question number two. Question number two है, a train is travelling at a speed of 90 kilometre per hour, brakes are applied so as to produce a uniform acceleration of minus zero point five metre per second square, how find how far the train will go before it brought to rest. यानी एक ट्रेन 90 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा कर रही है, ब्रेक लगाया जाता है ताकि 0.5 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण उत्पन्न हो। पता लगाइए कि ट्रेन को विराम अवस्था में पहुंचने में कितनी दूरी लग जाएगी बच्चों।
तो यहाँ पे वी यू हो गया हमारा 90 किलोमीटर प्रति आवर प्रति घंटा बच्चों, जिसको हम कन्वर्ट करेंगे मीटर पर सेकंड में तो ये आ गया 25। वी क्या आ गया हमारा जीरो है बच्चों, क्योंकि आखिरी में हमारी स्पीड हो जानी चाहिए जीरो। एक्सेलेरेशन हमारा दिया है 0.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और ये क्या है माइनस में, क्योंकि रिटार्डेशन हो रहा है यहाँ पे। तो हमारा क्या आ गया, गति का तीसरा समीकरण आ गया बच्चों, V square minus U square is equal to two A S. तो इससे हमें क्या मिल गया, S is equal to V square minus U square upon कितना, टू ए। अब इसकी वैल्यू को जब पुटअप करेंगे तो ये आ जाएगा बच्चों सिक्स ट्वेंटी फाइव, यानी ये train must travel six twenty five metres at acceleration of minus zero point five metre per second square before it reaches the rest position. यानी विश्राम की स्थिति या विश्राम विराम की अवस्था में पहुंचने से पहले ट्रेन को 0.5 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से 625 मीटर की यात्रा करनी होगी बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, a trolley while going down an inclined plane has an acceleration of 2 centimetre square, what will be the velocity in 3 second after the start. यानी एक ट्रॉली एक झुके हुए तल से नीचे जाती है, समय लगता है उसमें टू, जो समय लगता है तीन सेकंड है, और जो ट्रॉली का त्वरण है वो है दो मीट-, दो सेंटीमीटर पर स्क्वायर। अब प्रारंभ से तीन सेकंड बाद उसका क्या वेग क्या होगा बच्चों। तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी हमारी जीरो है क्योंकि विराम अवस्था से शुरू हो रहा है। ए हमारा दिया हुआ है zero point two, zero point zero two metre per second square, ये मीटर में कन्वर्ट कर लिया हमने बच्चों, और टी हो गया हमारा तीन सेकंड। तो v is equal to U plus A T, अब इसकी वैल्यू को जब हम पुटअप करेंगे सारे के सारे तो हमारे पास आ जाएगा zero point zero six metre per second, यानी thereafter the velocity of the trolley after three second will be six centimetre per second. ठीक है बच्चों, यानी तीन सेकंड के बाद ट्रॉली का वेग होगा छह सेंटीमीटर प्रति सेकंड बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। A racing car has a uniform acceleration of four metre per second square, what distance will it cover in ten seconds after starting. यानी एक रेसिंग कार है, उसका त्वरण कितना है, चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, और शुरू होने के बाद दस सेकंड, दूरी शुरू होने के दस सेकंड के बाद वो कितनी दूरी तय कर लेगी। तो यहाँ पे यू क्या है, इनिशियल वेलोसिटी होगी हमारी जीरो, त्वरण हो गया हमारा चार, समय हो गया दस, फॉर्मूला क्या है हमारा S is equal to U T plus half T square. अब इसकी वैल्यूज़ को जब हम पुटअप करेंगे तो वो आ जाएगा लगभग 200 मीटर, यानी therefore the car will cover a distance of 200 metre after 10 second, यानी इसलिए कार दस मीटर, दस सेकंड के बाद 200 मीटर की दूरी तय करेगी बच्चों।
फिर है question number five. Question number five क्या कहता है बच्चों, A stone is thrown in vertical upward direction with a velocity of 5 meter per second. If the acceleration of the stone during its motion is 10 meter per second square in the down-, downward direction, what will be the height attained by the stone and how much will it take to reach? यानी एक जो पत्थर है उसे 5 मीटर प्रति सेकंड के वेग से ऊपर की ओर फेंका जाता है। यदि गति के दौरान पत्थर का त्वरण नीचे की दिशा में 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लगेगा। क्यों लगेगा बच्चों? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है उस पर, ठीक है। तो पत्थर द्वारा प्राप्त ऊंचाई क्या होगी और उसे वहां तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो यहाँ पे प्रा-, प्रारंभिक वेग कितना दिया हुआ है, u is equal to 5 metre प्रति सेकंड। अंतिम वेग क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि पत्थर अधिकतम ऊंचाई पे जाकर के विराम अवस्था में आ जाएगा और वहां से क्या करेगा, नीचे गिरना शुरू हो जाएगा, ठीक है बच्चों। और त्वरण या एक्सेलेरेशन दिया हुआ हमें 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब ये क्या होगा, माइनस में होगा, क्योंकि जिस दिशा में जा रहा है उससे उल्टी दिशा में लग रहा है बच्चों, ऐसा इसलिए होगा बच्चों, ठीक है। अब जब हमारे पास दो इक्वेशन है यहाँ पे, यानी v square minus U square is equal to two A S, और एस के बरा-, एस को अगर हम निकालना है तो कितना हो गया, एस बराबर v square minus U square is equal to two A, ठीक है बच्चों। अब जब इसकी वैल्यू को पुटअप करेंगे बच्चों में तो हमें दूरी क्या मिलेगी, 1.25 मीटर, ठीक है। अब ये मिल गई हमें दूरी, और हमें क्या पता करना है, उसका पोजीशन पता करनी है। तो v is equal to U plus A T का हम इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पे हमें अधिकतम ऊंचाई और लिया गया समय पता चल जाएगा। तो इसकी वैल्यू को जब पुटअप करेंगे तो हमें लिया गया समय मिल जाएगा 0.5 सेकंड। तो क्या पता चलता है हमें, therefore the stone reaches a maximum height of 1.25 metre, यानी ये हमारी हाइट होगी, डिस्टेंस हो गया, in a time frame of 0.5 second, 0.5 second में, यानी ये पत्थर 0.5 सेकंड की समय सीमा में 1.25 मीटर की अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचता है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो बच्चों ये वाला पार्ट हो गया इस वीडियो का यहीं कंप्लीट। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.